चलिए तो आज का जो है टॉपिक है, वह है गणतंत्र दिवस पर निबंध। तो इसमें देखेंगे कुछ ऐसे विचार बिंदु है जिस पर जो है विचार बिंदु को देखेंगे, बात करेंगे उस विचार बिंदु के ऊपर। तो कहता है गणतंत्र दिवस जो है, अर्थात 26 जनवरी के दिन गणतंत्र दिवस मनाते हैं, जो कि यह 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया गया था, जो कि यह राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है। और इसी दिन जो है भारत का संविधान भी लागू हुआ था। ये भूमिका में था। उसके बाद है टॉपिक कि 26 जनवरी अर्थात इस राष्ट्रीय पर्व को क्यों कहते हैं, इसे राष्ट्रीय पर्व क्यों कहते हैं। तो 26 जनवरी के दिन पूरे भारतवर्ष में एक साथ गणतंत्र दिवस झंडोत्तोलन करके मनाते हैं। और यह जो है दिन सब के लिए, सब नागरिकों के लिए अहम दिन था। और यह जो है 26 जनवरी भारत में जो लगभग आठ धर्मों के लोग रहते हैं, ये आठों धर्म के लोग इस गणतंत्र दिवस को मनाते हैं। और कहता है इसीलिए इसे राष्ट्र पर्व कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि पूरे देशवासी, सभी धर्म के वासी इस गणतंत्र दिवस को जब मनाते हैं तो इसीलिए इसको राष्ट्रीय पर्व कहते हैं। यह दिन समूचे भारतवर्ष में उत्साह पूर्वक के साथ में मनाते हैं और अनेकों प्रकार के जो है झांकियां सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जाते हैं जगह जगह पर, स्कूल में, कॉलेज में, गांव घर में अनेकों तरह के इस दिन जो है कार्यक्रम भी करते हैं। और इस दिन जो है प्रदेशों के सरकार, यानी कोई भी स्टेट के सरकार अपने अपने हिसाब से, अपने अपने स्तर से पूरे राज्यों में अलग अलग ढंग से जिसको जैसे सुविधा होती है उस हिसाब से गणतंत्र दिवस मनाते हैं। और इसी दिन राज्य की राजधानी में, भारत की राजधानी में गणतंत्र दिवस को मनाने के लिए अनेकों तरह का जो है कार्यक्रम किया जाता है। और देशवासी पूरे राष्ट्र पर्व के लिए विशेष रूप से समारोह का आयोजन करते हैं, जिसकी झांकियां देखने को मिलती है। और कहा जाता है कि समूचे देश में, भारत में अलग अलग हिस्सों में अनगिनत व्यक्ति जो है भारत के कोने कोने से आकर के इसमें भाग लेते हैं। कहा जाता है गणतंत्र दिवस ठिठुरता है और स्वतंत्रता दिवस भीगता है। कहने का मतलब है पंद्रह अगस्त बारिश के मौसम में होता है और 26 जनवरी कड़क की ठंड में होती है, इसलिए इसको जो है ठंडी के मौसम में होने के वजह से कहे गणतंत्र दिवस ठिठुरता है और स्वतंत्रता दिवस भीगता है। तो अगला टॉपिक है, विचार बिंदु है, 26 जनवरी को हमारा देश गणतंत्र था या राजतंत्र था, इस पर जो है नकारात्मक होकर के कहता है पहचान, नतमस्तक होकर के पहचान बनाते हैं। मतलब यह है कि हम इस 26 जनवरी के दिन में अपने माथे को झंडे से क्या करते हैं, शीश झुकाते हैं झंडे के सामने, नतमस्तक होते हैं। 26 जनवरी को हमारा देश जनतंत्र था और इसी दिन शहीदों को याद दिलाने की कोशिश हम लोग करते हैं, नतमस्तक करते हैं, जो कि 15 अगस्त को आज़ादी दिलाने में हमारे शहीद वीर पुरुष हुए थे, उसको भी याद करते हैं। नई दिल्ली में इंडिया गेट के निकट, कहाँ? नई दिल्ली में इंडिया गेट के समीप में राष्ट्रपति भवन में, जो कि एक साथ धुन बजाते हैं और एक साथ धुन बजाने के, बजाते समय राष्ट्रध्वज गीत गाया जाता है और उन्हें 31 तोपों की सलामी दी जाती है। यानी 26 जनवरी के दिन गणतंत्र वाले देश 31 तोपों से सलामी देते हैं। और राष्ट्रपति इस समय जो है जल, नभ और थल, मतलब जल, थल और वायु, इन तीनों सेनाओं की टुकड़ियों को अभिवादन करने के स्वीकार करते हैं। सैनिकों की सेना तान करके अपनी साफ सुथरी वेशभूषा में कदम से कदम मिला करके चलते हैं और यह ऐसा दृश्य होता है कि मानो के देखने लायक दृश्य होता है और मन को हरने वाला दृश्य होता है।
कहा जाता है कि अगर इतने सारे सैनिक अगर किसी एक पुल पर एक साथ परेड करेगा तो वह पुल का जो है पाया डैमेज हो सकता है, ये कहा जाता है। और कहता है इस असीम भक्ति से, यानी हमारी सेना पूरे जो है देश भक्ति में लीन है, देश के भक्त में, क्योंकि यही सेना जब जागता है तो हम लोग सो पाते हैं, और जब हम लोग जगते हैं तो वह सेना सोते हैं। और कहा जाता है कि सेना के अलग-अलग टुकड़ी अलग-अलग तरीके से सुसज्जित होते हैं। इनके पीछे स्कूल, कॉलेज के छात्र छात्राएँ, एनसीसी के जवान, उसका वेशभूषा सब जो है कदम से कदम मिला करके चलते हैं। तो अगला जो है विचार बिंदु है कि 26 जनवरी को ही गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं, तो इसके पीछे कारण है। 26 जनवरी को ही गणतंत्र दिवस इसलिए मनाते हैं क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अगुवाई में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी। भले ही अंग्रेज आजादी नहीं दिया, लेकिन उसी 26 जनवरी के दिन यानी 1930 ईस्वी को, अर्थात 26 जनवरी 1930 ईस्वी को पहला स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। उसी को जो है उसी दिन से इस 26 जनवरी के दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते रहे, मनाते रहे। और जब भारत का संविधान 1946 ईस्वी में, यानी दिसंबर 1946 ईस्वी में जब संविधान बनना शुरू हुआ तो इसके बनने में दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लग गया। अर्थात इसको यानी संविधान बन करके जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बन करके तैयार हो गया। लेकिन लागू तो उसी समय कर सकते थे, लेकिन लागू नहीं किया। इसके पीछे वही कारण था, उसी स्वतंत्रता दिवस को याद रखने के लिए, जो कि पहले पूर्ण स्वराज की मांग किया गया था 26 जनवरी को उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। उसी दिवस को ताजा याद रखने के लिए 26 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान लागू किया और उसी दिन से जो है गणतंत्र दिवस घोषित किया गया। उसी दिन को सभी हमारे भारत के वीर सपूतों ने, वीरों ने जो है हमारे यहाँ संविधान लागू करके गणतंत्र घोषित कर दिया। और उसी दिन से आज दिन तक हम लोग प्रत्येक 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते आ रहे हैं। इसके बाद है अच्छा अगला विचार बिंदु, उपसंहार। कहता है मिलिट्री और स्कूलों में अनेक तरह के जो है बैंड बाजे के साथ में, बाजे गाजे के साथ में पूरा देश इस दिन जो है भक्तिमय हो जाता है। देश भक्ति गान से गूंजने लगता है और आपस में उस दिन को क्या करते हैं, अपने इसमें भाईचारा को बनाए रखने के लिए दुश्मनी को भी क्या करते हैं, भुलाना चाहते हैं। और विभिन्न पर, पर प्रदेशों में अनेक तरह की झांकियां निकाली जाती है, अनेक तरह के कार्यक्रम किए जाते हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम हो या अनेक तरह का भाषण हो, अनेक तरह का जो है क्विज प्रतियोगिता हो और उसमें पुरस्कार वितरित हो। तो समाज के क्षेत्र में अनेकों तरह के भी कार्यक्रम होते हैं। और इस दिन जो है हम सभी नागरिक क्या करते हैं कि झंडे को सलामी के साथ जो है उसका अभिवादन करते हैं और जो है इसको स्वीकार करते हैं। इसीलिए प्रत्येक 26 जनवरी के दिन गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं।